ओम सायराम दिल्ली के रहने बाली शीतल शर्मा आज फिर से एक ऐसा अनुभव लेकर आई है जो सुनकर आप हैरान हो जाओगे जो साइपुजा चैनल हमेशा एक ही बात को चोर लगाती है वो है अन्नदान अन्नदान सर्वशेष्टदान आज बाबा ने शीतल शर्मा जी के सपने में आकर यही बात कहे कि अन्नदान कर अन्नदान कर आप खुदी सुन लीजे आज के अनुभव ओम साई राम, मैं साई पूजा चैनल के माद्यम से अपने एक experience शेर कर रही हूँ, मैं दिल्ली से शीतल शर्मा, मेरा experience है कि कुछ साल पहले मेरी शादी नहीं हो रही थी, बहुत लड़के देखें मेरे पापने लेकिन कहीं बात नहीं होई, मेरी एक फ्रेंड थी तो साई बा तो मैंने अपनी फ्रेंड को ऐसे बोला कि कौन से भगवान की पूजा करती है, तो उसने मेरे को बोला कि तू साई बाबा के मंदिर चलो, मैं उसके साथ मंदिर जाने लगी, धिरे धिर करके बाबा ने मुझे अपनी और इतनी तरह खीचा, बस मैं बता नहीं सकती, मैं को बाबा जी ने सपने में बोला कि अगर मैं तेरा रिष्टा पका कर दो तो तू भंडारा करवा देगी, मेरे पाप ममी न चीजों को नहीं मानते, तो मैंने बाबा को यह बोला, बाबा मैं ममी पापा से पूच के बताऊंगी, मैं अभी हां नहीं कर सकती, क्योंकि मेरे करके कि अब कुछ नहीं होने वाला, तो उन्होंने बोला कि चलो ठीक अब के बाबा को भी देखते हैं, अगर बाबा की कृपा से रिष्टा पका हो जाता है, शादी हो जाते तो हम बंढारा कराएंगे, आप यकीन ने करोगे, एक हफते के अंदर ही मेरे रिष्टा पका हो हो गई, यही बाबा का बहुत बड़ा मेरी कल है मेरी लाइफ में, थैंक यू बाबा इसी तरह अपना अशिरवात का हाथ बनाए रखना बाबा की किरपा से, मेरे दो बच्चे भी हैं, बेटा और बेटी, थैंक यू बाबा सब का भला करना, सब का भला करना, ओम साई राम आप सभी को कैसा लगाए अनुभव कमेंट्स में जरूर बताईएगा हम आपके जबाब का इंतिजार करेंगे साथ में लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ओम श्री साइनाथाए नमहा